कोई भी ऐसा प्रोडक्ट मिल जाए जो आपकी स्किन पर माइल्ड भी रहे, जिसके साइड इफेक्ट्स आपको ना दिखाई दे और उसके अच्छे रिजल्ट्स आपकी स्किन पर दिख सके। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ रिव्यू के बारे में या सजेशन के बारे में कि किस तरीके से आप नाइसिनामाइड को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर हैं या कोई अगर ऐसा प्रोडक्ट आप यूज़ करना चाह रहे हैं जो आपकी स्किन पर माइल्ड भी रहे, जिसके साइड इफेक्ट्स आपको ना दिखाई दे और उसके अच्छे रिजल्ट्स आपकी स्किन पर दिख सके, तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ प्लम का rice water and niacinamide serum. इसके सबसे अच्छे रिजल्ट्स मुझे ये लगे कि ये स्किन पर बहुत ज़्यादा माइल्ड भी है और कोई साइड इफेक्ट मुझे अपनी स्किन पर नज़र नहीं आया। ये मैं कुछ दिनों से यूज़ कर रही हूँ, मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रोडक्ट के बारे में। तो ये मुझे मिला टेन एम एल की पैकेजिंग में। इसकी एक्चुअल प्राइस है four, two four nine rupees, but Amazon पे ये मुझे मिला सेल में वन सिक्सटी रुपीज़ का, जो बहुत अच्छा लगा। और अगर एक अफोर्डेबल स्किन केयर आप ढूंढ रहे हैं, प्रोडक्ट आप सर्च कर रहे हैं या नाइसिनामाइड आप सर्च कर रहे हैं, दिस इज योर प्रोडक्ट. अब बात करते हैं कि किन किन स्किन डिजीजेस में या स्किन प्रॉब्लम्स में आप इसको यूज कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपकी स्किन एक्ने प्रोन है, आपके ओपन पोर्स बहुत है या स्टबर्न एक्ने मार्क्स है जो जाने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, या फिर मेलास्मा है, फाइन लाइंस है, आपका स्किन टेक्सचर जो है वो अनइवन दिखाई दे रहा है वगैरह वगैरह, अगर इस तरह की कोई भी समस्या है तो यस आप टेन परसेंट नाइसिनामाइड से शुरुआत कर सकते हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैम फाइव परसेंट में भी अवेलेबल है, टेन में भी, फिफ्टीन में भी, तो कहाँ से शुरुआत करें? मैं इसके टेन परसेंट की बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इसमें ऑलरेडी राइस वाटर भी है और क्योंकि स्किन पे मुझे अपनी स्किन पे कोई इरिटेशन फील नहीं हुई तो आई डोंट थिंक कि किसी और को भी होगी क्योंकि मेरी स्किन ड्राई है। बट अगेन मैं एक चीज़ हमेशा बोलती हूँ कि इसका पैच टेस्ट ज़रूर कर लें जिससे पहले कि आप अपने चेहरे पर अप्लाई करें, क्योंकि सबकी स्किन एक जैसी नहीं होती है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स में आप नाइसिनामाइड यूज़ कर सकते हैं। बट एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आपकी स्किन पे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, लाइक मेलाज्मा बहुत ज़्यादा है, एक्ने मार्क्स बहुत ज़्यादा बड़े हुए हैं, बहुत स्टबन है, या आपको लग रहा है कि सिर्फ नाइसिनामाइड काम नहीं करता है, तो आपको कोई ना कोई मॉलिक्यूल रात में भी ऐड करना पड़ेगा, जैसे कि कोजिक एसिड, या अगर आप एंटी एजिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आपको ट्रेटिनोइन भी यूज़ करना पड़ सकता है। इसका कंप्लीट रिव्यू वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है नाइसिनामाइड के बारे में कि किस तरीके से हमें यूज़ करना चाहिए, क्या क्या डूज एंड डोंट्स हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी, प्लीज़ उसको भी देखिएगा। फिलहाल मैं प्रोडक्ट रिव्यू दे रही हूँ आपको, तो इसी प्रोडक्ट के बारे में बात करूंगी। तो अगर आप कोई भी अदर प्रोडक्ट यूज नहीं कर रहे हैं नाइसिनामाइड के अलावा, तो आप इसको दिन में और रात में दोनों टाइम यूज कर सकते हैं। अगर कोई अदर प्रोडक्ट जैसे कोजिक एसिड या ट्रेटिनोइन या कोई भी अदर मॉलिक्यूल आपने ऐड किया हुआ है नाइट रूटीन में, तो इसको सिर्फ दिन में ही यूज कीजिएगा। यूज़ करने का तरीका मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। पहले आपको फेस वॉश करना है, उसके बाद आपको नाइसिनामाइड अप्लाई करना है, उसके बाद अपना मॉइस्चराइजर और सनस्क्रीन अप्लाई कर सकते हैं। दैट्स इट, इतना ही करना है आपको।
अगर आपकी कोई अदर कोई क्वेश्चंस हो सीरम को लेके या niacinamide को लेके तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मैं ज़रूर आंसर करने की कोशिश करूंगी। अगर आपको सीरम्स और क्रीम्स के बारे में जानकारी चाहिए होती है तो आप मेरी YouTube channel को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्यारा सा कमेंट करके जरूर जाइएगा, लाइक कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। Be Healthy, Be Holistic. जय हिंद।